Hello friends, ALKA SARDA channel में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ। और आज जो मैं वीडियो लेके आई हूँ वो होलिका दहन के ऊपर है। और जैसे कि आप जानते हैं कि 28 तारीख को 2021 में रविवार के दिन होलिका दहन है और 29 तारीख को हम होली खेलेंगे। तो मैं आपको ये यहाँ पे आज का वीडियो मेरा इसी विषय में है कि होलिका दहन का क्या महत्व है, होलिका दहन की को क्यों किया जाता है। और इसके साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगी, शुभ मुहूर्त भी बताऊंगी कि होलिका दहन का शुभ मुहूर्त क्या है। तो आप मेरे ये वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और मैं उन फ्रेंड्स को आ, बोलना चाहती हूँ जो मेरे ये वीडियो इस समय देख रहे हैं और जिन्होंने मेरा सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल, तो प्लीज़ आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल ALKA SARDA को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को देखने को मिलेगा। और प्लीज़ साइड में जो आइकॉन बेल आएगी उसको प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब मैं अपने वीडियोस अपलोड करूँगी तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगा। तो फ्रेंड्स आइए हम अपने आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप जानते हैं कि होलिका दहन हर साल फागुन पूर्णिमा के दिन किया जाता है। फागुन माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से पूर्णिमा तक होलिका अष्टक होता है। ये पूरा समय होली के उत्सव का होता है। इस दौरान सभी शुभ कार्य, विवाह, गृह प्रवेश, शादी इत्यादि करना मना है। इस बार ये पूर्णिमा 28 मार्च 2031 रविवार के दिन पड़ रही है। माना जाता है कि होलिका दहन की लपटें बहुत ही शुभ होती हैं, जिससे हर प्रकार के दुखों का नाश हो जाता है। हिंदू कैलेंडर अनुसार यह साल का आखिरी दिन होता है और फिर अगले दिन यानी नए वर्ष के पहले दिन रंग वाली होली खेली जाती है, जो इस बार 29 मार्च 2031 सोमवार को खेली जाएगी। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगी कि होलिका का दहन क्यों किया जाता है। इसके पीछे एक पौराणिक कथा है कि जैसा कि हम जानते हैं कि हर साल होलिका दहन हम लोग करते हैं और होलिका उसका हम हम त्योहार मनाते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये नहीं जानते हैं कि होलिका दहन क्यों किया जाता है। तो आ, आज हम आपको बताएंगे कि होलिका दहन क्यों किया जाता है। तो त्रेता युग में जैसा कि पौराणिक मान्यता के अनुसार दैत्यराज हिरण्यकश्यप खुद को भगवान मानता था, लेकिन उसका पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु के अलावा किसी की पूजा नहीं करता था। यह देख हिरण्यकश्यप काफ़ी क्रोधित हुआ और अंततः उसने अपनी बहन होलिका को आदेश दिया कि वह प्रहलाद को गोद में लेकर अग्नि में बैठ जाए। होलिका को वरदान प्राप्त था कि उसे आग से कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, लेकिन भगवान विष्णु की कृपा से प्रहलाद आग से बच गया, जबकि होलिका आग में जलकर भस्म हो गई। उस दिन फागुन मास की पूर्णिमा थी। इसी घटना की याद में होलिका दहन करने का विधान है। बाद में भगवान विष्णु ने लोगों को अत्याचार से निजात दिलाने के लिए नरसिंह अवतार लेकर हिरण्यकश्यप का वध किया। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगी होलिका दहन का इतिहास, हिस्ट्री। होली के त्यौहार के बारे में कोई प्राचीन जानकारी भी है। प्राचीन विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी में मिले सोलहवीं शताब्दी के एक चित्र में होली पर्व का उल्लेख मिलता है। दोस्तों, इतना ही नहीं, विंध्य पर्वतों के पास रामगढ़ में मिले ईसा से 300 वर्ष पुराने अभिलेख में भी इसका उल्लेख मिलता है। ये भी मान्यता है कि इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने पूतना नामक राक्षसी का वध किया था। इसी खुशी में गोपियों ने उनके साथ होली खेली थी। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ होलिका से जुड़ी क्या मान्यता है। मान्यता है कि होलिका की अग्नि में सेक कर लाए गए अनाज खाने से व्यक्ति निरोग रहता है। होली की बची हुई अग्नि और राख को अगले दिन प्रातः घर में लाने से घट से घर से नकारात्मक शक्तियाँ अपनी दूर हो जाती हैं। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगी होलिका दहन का शुभ मुहूर्त। तो जैसे कि आप जानते हैं, होली रंगों का त्यौहार है। हिंदू पंचांग के अनुसार फागुन मास की पूर्णिमा तिथि को होलिका दहन करने की परंपरा है और फिर अगले दिन होली मनाई जाती है। होली पर्व का केवल धार्मिक ही नहीं बल्कि सांस्कृतिक दृष्टि से भी विशेष महत्व है। इस साल होली 29 मार्च सोमवार के दिन मनाई जाएगी, जबकि होलिका दहन 28 मार्च को किया जाएगा। आइए जानते हैं होलिका दहन का शुभ मुहूर्त और इस पर्व से जुड़ी बाकी सभी चीज़ों के बारे में। फागुन पूर्णिमा 2021 पूर्णिमा तिथि आरंभ है मार्च 28 2021 को तीन बजकर सत्ताईस बजे से। पूर्णिमा तिथि समाप्त है मार्च 29 2021 को बारह बजकर सत्रह मिनट तक। होलिका दहन 2021 होलिका दहन मुहूर्त मुहूर्त है छः बजकर सत्ताईस मिनट से आठ बजकर छप्पन मिनट तक। अवधि दो घंटे बीस मिनट की है। और होलिका अवधि जो है दो घंटे बीस मिनट की है। होली जो है 2021 में भाद्र पूछ जो होता है वो दस बजकर तेरह से ग्यारह बज के सोलह है और भाद्रमुख जो है ग्यारह बज के सोलह से बारह बजे तक है।
सॉरी फ्रेंड्स, भाद्र मुख जो है वो ग्यारह बज के सोलह से एक बजे तक है। होलिका अष्टक 2021 में होली से लगभग आठ दिन पहले होलिका अष्टक लग जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार फागुन शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से होलिका अष्टक शुरू हो जाएगा। इस साल हो, होलिका अष्टक 22 मार्च से 28 मार्च तक रहेगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार होलिका अष्टक के दौरान, जैसे कि फ्रेंड्स मैंने आपको पहले भी बताया कि शादी, विवाह, वाहन खरीदना या घर खरीदना है एवं कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किए जाते हैं। हालाँकि इस दौरान पूजा पाठ करने और भगवान का स्मरण भजन करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताऊँगी कि होली पर क्या ना करें। होलिका दहन वाले दिन सफ़ेद खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। होली के दिन अपने सिर को ढककर अवश्य रखें। यदि आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति हो चुकी है तो आपको होली के दिन ना तो होली गाड़नी चाहिए और ना ही जलानी चाहिए। जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हैं कि होली का त्यौहार 29 मार्च 2021 यानी कि सोमवार को मनाया जाएगा। उसके एक दिन पहले 28 मार्च 2021 को रविवार के दिन होली है। लेकिन इससे पहले होली आपको यह अवश्य जान लेना चाहिए कि आपको होली के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि होलिका पूजन और होलिका दहन का समय अत्यंत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। जब पूरी बुरी शक्तियाँ अपने परम चरम पर सॉरी अपने पूरे चरम पर होती हैं तो चलिए जानते हैं होली पर क्या करें और क्या ना करें। होली पर क्या करें? होली के दिन अपनी जेब में काले कपड़े में पीली सरसों, लौंग, जायफल और काले तिल बांधकर रखें और जलती होली में उन्हें डाल दें। ऐसा करने से आप पर नकारात्मक शक्ति का प्रभाव समाप्त हो जाएगा। दूसरा, इस दिन सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए और पूरे हर्ष और उत्साह के साथ होली मनानी चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन की खुशियाँ और भी अधिक बढ़ जाएँगी। तीसरा, होली के दिन आपको सभी लोगों का सम्मान करना चाहिए, वो आपका दुश्मन ही क्यों ना हो भले ही। यदि आप ऐसा करते हैं तो समाज में आपका भी मान सम्मान और अधिक बढ़ेगा। चौथा, इस दिन आपको घर की साफ सफाई अच्छी तरह से अवश्य कर लेनी चाहिए और साथ ही भगवान विष्णु के नरसिंह अवतार की पूजा भी अवश्य करनी चाहिए। ऐसा करने से आपको भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होगी। पांचवा पॉइंट है फ्रेंड्स, होली के दिन घर में मीठे पकवान अवश्य बनाने चाहिए और पहले इसका भोग भगवान को लगाकर खुद भी खाना चाहिए और दूसरों को भी बांटना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में खुशियां बढ़ेंगी। छठा, होलिका दहन की अग्नि में गेहूं की बालें अवश्य भूनें, लोगों से अवश्य मिलें। ऐसा करने से आपके जीवन में खुशियां और भी ज़्यादा बढ़ेंगी। सातवां, होली खेलने के पहले मतलब होली वाले दिन अपने घर के बुज़ुर्गों के पैरों में गुलाल लगाकर उनका आशीर्वाद अवश्य लें। ऐसा करने से आपको अपने घर में बड़ों का आशीर्वाद तो मिलेगा ही, साथ ही आपको भगवान की कृपा भी प्राप्त होगी। आठवां, होलिका दहन के अगले दिन होलिका की राख अपने घर में अवश्य लाएँ और उसे अपने घर के चारों कोने में डाल दें। ऐसा करने से आपके घर का वास्तु दोष समाप्त हो जाएगा। नवा, इस दिन होली को के जलने के बाद उसकी राख को अपनी तिजोरी में अवश्य रखना चाहिए। ऐसा करने से आपको कभी भी धन की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा। दसवां, होलिका दहन के बाद उसकी अग्नि को अपने घर अवश्य लाएँ और पूरे घर में घूमकर अपने घर में गोबर से बने उपलों की होली अवश्य जलाएँ। ऐसा करने से आप पर सदैव भगवान का आशीर्वाद बना रहेगा। अब मैं आपको बताऊँगी कि होली पर क्या ना करें। होलिका दहन वाले दिन सफ़ेद खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि होलिका दहन के दिन नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव अधिक रहता है। होली के दिन अपने सिर को ढककर अवश्य रखें। यदि आप पुरुष हैं तो आपको इस दिन टोपी अवश्य लगानी चाहिए और यदि आप महिला हैं तो आपको अपनी साड़ी का पल्लू सिर पर रखना चाहिए, क्योंकि होली के दिन बुरी शक्तियाँ सिर पर से ही शरीर में प्रवेश करती हैं। तीसरा, यदि आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति हो चुकी है तो आपको होली के दिन ना तो होली गाड़नी चाहिए और नहीं जलानी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके पुत्र को परेशानी हो सकती है। चौथा, सूर्योदय के बाद होली ना तो खेलनी चाहिए और ना ही किसी के ऊपर रंग डालना चाहिए। सॉरी, सूर्यास्त के बाद होली ना तो खेलनी चाहिए और ना ही किसी के ऊपर रंग डालना चाहिए। ऐसा करना अशुभ माना जाता है। पांचवा, होली के दिन सूर्य के डूबने के बाद होली मिलन के लिए बिल्कुल भी ना जाना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार ऐसा करना अशुभ माना जाता है। ऐसा करने से दोनों ही व्यक्ति के ऊपर भारी संकट के आने की संभावना होती है। किसी भी नवविवाहित लड़की को होली जलते हुए नहीं देखना और इसके साथ ही सास और बहू को भी एक साथ होलिका दहन नहीं देखनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार ऐसा करने से उस नवविवाहिता को जीवन में कई परेशानियों की, प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। सातवां, होली के दिन किसी को ना तो धन देना चाहिए और ना ही किसी से धन लेना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपसे माँ लक्ष्मी रूठ जाएँगी, आपको दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है। आठवां, इस दिन किसी भी प्रकार का कोई शुभ और मांगलिक कार्य बिल्कुल भी ना करना चाहिए, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार ये सभी कार्य इस समय में करने वर्जित माने जाते हैं। नवा, होलिका के दिन, होली के दिन किसी भी शमशान या सुनसान जगह से पर बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि होली के दिन तंत्र मंत्र क्रियाएँ अधिक होती हैं, जिसका असर आप पर भी हो सकता है। दसवां, इस दिन भूलकर भी मांस और मदिरा का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको भगवान विष्णु का क्रोध का सामना करना पड़ेगा।
तो फ्रेंड्स, मैंने ये अपनी होली और होलिका से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ में शेयर की है। यदि आपको पसंद आए तो आप ज़रूर मेरे इस वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और लाइक तो ज़रूर बनता है। और जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जो भी नए फ्रेंड्स मेरा देख रहे हैं, और पुराने सब्सक्राइबर्स को मैं अपने अंदर से बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि उनके कारण आज मेरा ये चैनल आगे बढ़ रहा है। और मैं भगवान से और उनसे यही प्रार्थना करती हूँ, इसी तरह से मेरा सहयोग, मुझे सहयोग देते रहिए ताकि मेरा उत्साह नए चैनलों को, सॉरी, नए वीडियोस को बनाने के लिए बढ़ता रहेगा और आप सबका प्यार मुझे मिलता रहेगा। और इसी तरह से मैं आपके सबका प्यार पाकर अपनी जो मेरी आत्मविश्वास बढ़ेगा तो मैं आगे से आगे अच्छे अच्छे चैनल्स वीडियोस बनाऊंगी और अपलोड करूंगी। तो thank you friends and wish you all मैं happy Holi and happy Holika Dahan. मैं एडवांस में ही आपको विश कर रही हूँ, आपके घर में बहुत सारी शुभ कार्य हो और आप पर प्रभु की ज़्यादा से ज़्यादा आशीर्वाद रहे। तो इसी टॉपिक को मैं, मैं यहीं पे विराम देती हूँ और जल्दी ही फिर नए वीडियो में आपसे मुलाकात करूँगी। तब तक के लिए धन्यवाद and sweet dream, good bye.